Hello and welcome you all, मैं हूं Dhananjay. रिसेंटली russia के कजान में 16th edition of BRICS summit को सक्सेसफुली खत्म किया गया। यहां पे मैंने सक्सेसफुली इसीलिए बोला क्योंकि एज पर रशियन मीडिया इस साल के BRICS summit में टोटल 36 कंट्रीज के हेड ऑफ स्टेट्स पार्टिसिपेट किए थे, जो कि अपने आप में काफी बड़ा नंबर हो जाता है। और अगर आप इस साल के BRICS summit को व्लादिमीर पुतिन के पॉइंट ऑफ व्यू से देखेंगे तो आपको ये समझ में आएगा कि इन्होंने एक इनडायरेक्ट मैसेज भेजा है यूएस और वेस्टर्न कंट्रीज को, जहां पे इन्होंने बताया है कि आप चाहे जितना मर्जी उतना russia के ऊपर economic सैंक्शंस लगा लें, लेकिन आपका जो सैंक्शंस है वो ऑलमोस्ट हमारे ऊपर बेअसर होने वाला है या हो चुका है। और वहीं पे अगर बात किया जाए भारत के पॉइंट ऑफ व्यू से, तो भारत बीते कई एक सालों से ये कहता हुआ आया है कि चाहे वो यूनाइटेड नेशंस हो गया हो या यूनाइटेड नेशंस सिक्योरिटी काउंसिल हो गए हो या इनके जैसे और भी जो एसोसिएटेड ऑर्गेनाइजेशंस वगैरह हो गए हों, उनमें रिफॉर्म की सख्त आवश्यकता है। और जहां तक बात किया जाए BRICS के बारे में, तो डॉक्टर Jaishankar सर ने बहुत ही स्पेसिफिक शब्दों का इस्तेमाल करके कहा कि आज के तारीख में क्यों डेवलपिंग कंट्रीज को BRICS की आवश्यकता है। अगर आप डॉक्टर Jaishankar सर को फॉलो करते हैं तो I am sure कि आपको ये मालूम होगा कि पॉसिबली हर ग्लोबल प्लेटफॉर्म से डॉक्टर Jaishankar सर इस बात के ऊपर फोकस करते हुए आए हैं कि यूनाइटेड नेशंस में जल्द से जल्द रिफॉर्म की आवश्यकता है। और अगर आप डॉक्टर Jaishankar सर की इस कंसर्न को अगर आप डीपली एनालाइज करेंगे तो आपको समझ में आएगा कि इनका जो कंसर्न है वो बहुत ही वैलिड है, क्योंकि यूनाइटेड नेशंस का फॉर्मेशन होता है साल 1945 में, उस वक्त लगभग कुछ 50 देश होते हैं। आज हम साल 2024 में हैं, जहां पे एज पर यूनाइटेड नेशंस हमारे पास टोटल 193 कंट्रीज हैं। और जहां तक बात किया जाए यूनाइटेड नेशंस के कामकाज का, तो इनका जो कामकाज है वो आज भी बहुत हद तक 1950 के आसपास से मेल खाता है। और वहीं पे यूनाइटेड नेशंस के जो पांच परमानेंट कंट्रीज हैं, इनका डोमिनेंस हमें साफ देखने को मिलता है। अगर कोई देश कोई प्रपोजल इंट्रोड्यूस करता है तो उसके जो अगेंस्ट वाले देश है वो अपना वीटो लगा लेता है। तो बहुत हद तक हम कह सकते हैं कि यूनाइटेड नेशंस इन पांच देशों के सामने ऑलमोस्ट घुटने टेक के खड़ा है। यहां से लगभग दो या तीन महीने पहले डॉक्टर Jaishankar सर ने यूनाइटेड नेशंस को लेके एक बहुत ही परफेक्ट एग्जाम्पल कोट किया था, जहां पे उनका ये कहना था कि यूनाइटेड नेशंस एक वैसी ओल्ड कंपनी है जो ना ही तो आज के डेट में मार्केट के डिमांड को समझ पा रही, और क्योंकि ये अपने मार्केट के डिमांड को नहीं समझ पा रहे इसीलिए ये अपने कस्टमर को भी सर्व नहीं कर पा रहे हैं। यानी कि ना ही तो ये अपने अंदर रिफॉर्म इंट्रोड्यूस करना चाहते हैं, ना ही तो किसी भी तरीके से जो जगह ऑक्यूपाइड कर रखा है उसको छोड़ना चाहते हैं। जो डॉक्टर Jaishankar सर ने BRICS के बारे में कहा, अगर उसको हम एक एग्जाम्पल के माध्यम से समझें तो कुछ हमारे सामने इस तरीके से निकल के आता है कि जो रिक्वायरमेंट भारत का है या जो पॉलिसीज हमें बनानी चाहिए वो सेम पॉलिसीज पे फ्रांस काम नहीं करेगा या उसी सेम पॉलिसीज पे जर्मनी काम नहीं करेगा। तो यहाँ पे जो कहने का मतलब है वो ये है कि हर देश के अपने रिक्वायरमेंट्स होते हैं, हर देश के अपने एक political स्ट्रक्चर होता है तो क्योंकि जो इंटरनेशनल platforms वगैरह है वहाँ पे सिर्फ डेवलप्ड कंट्रीज का ही डोमिनेंस है, तो क्योंकि सिर्फ उन्हीं का डोमिनेंस है इसलिए जो मेजॉरिटी ऑफ नियम कानून या पॉलिसीज वहाँ से बनते हैं वो उन्हीं सब देशों को फेवर किए जाते हैं। तो बाय डिफॉल्ट क्या होता है कि अंडर डेवलपिंग कंट्रीज और डेवलपिंग कंट्रीज को इग्नोर किया जाता है। और जब भी डेवलपिंग कंट्रीज या अंडर डेवलपिंग कंट्रीज अपनी आवाज़ को उठाना चाहते हैं तो ये सारे जो डेवलप्ड नेशंस है वो उनकी आवाज़ को दबाते हैं, क्योंकि अगर किसी भी ग्लोबल प्लेटफॉर्म का एक्सपेंशन होगा या उसमें रिफॉर्म होगा तो इसका जो साफ मतलब है वो ये है कि जो पावर का डिस्ट्रीब्यूशन है वो बढ़ेगा। तो यानी कि आज यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में पांच परमानेंट कंट्रीज हैं तो उनका डोमिनेंस है। कल को अगर किसी भी तरीके से वहां पे पांच कंट्रीज और भी ऐड हो जाते हैं तो जो पावर होगा वो डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा, तो इनका जो बाय डिफॉल्ट मोनोपोली है वो खत्म हो जाएगा। और अगर कभी आपको वक्त मिले तो आप ग्लोबलाइजेशन के बारे में पढ़िएगा तो आपको समझ में आएगा कि ये सारे जो डेवलप्ड नेशंस हैं वो अंडर डेवलपिंग कंट्रीज और डेवलपिंग कंट्रीज को ये भरोसा दिला दिए हैं कि ग्लोबलाइजेशन से पूरे दुनिया का फायदा है। लेकिन जो रियलिटी है वो ये है क्योंकि डेवलप्ड कंट्रीज के पास पहले ही इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप्ड हो रखा है तो ये सारे जो अपने देश के जो मैन्युफैक्चर्ड गुड्स हैं उसको अंडर डेवलपिंग और डेवलपिंग कंट्रीज में एक्सपोर्ट करते हैं। और जहां तक बात किया जाए टेक्नोलॉजी शेयर करने के बारे में तो ये सारे देश टेक्नोलॉजी बिल्कुल भी शेयर नहीं करना चाहते हैं। अगर आप फॉर एग्जाम्पल समझना चाहें तो आज का जो हाल हो रखा है अफ्रीकन कंट्रीज का, नो डाउट कि वहां के जो लीडर्स हैं वो भी इक्वली रिस्पॉन्सिबल हैं, लेकिन बहुत हद तक ये सारे जो डेवलप्ड नेशंस हैं इनका भी वहां पे ह्यूज इन्वॉल्वमेंट है। यानी कि ये लोग कभी भी नहीं चाहते हैं कि वहां पे पीस एंड प्रॉस्पेरिटी बढ़े, क्योंकि जैसे ही वहां पे पीस एंड प्रॉस्पेरिटी बढ़ेगा तो जो माइंस वगैरह है वो सरकार उसको अपने कंट्रोल में लेंगे। तो आज के डेट में जिस तरीके से वहां पे मिनरल्स का एक्सप्लॉइटेशन होता है या सस्ते कीमत पे इनको मिलता है वो कल से मिलना बंद हो जाएगा। वहीं पे अगर हम बात करें भारत के पॉइंट ऑफ व्यू से तो लगभग पांच सालों के बाद भारत के प्राइम मिनिस्टर और चाइनीज प्रेसिडेंट के बीच में मुलाकात होती है। ना कि सिर्फ इनसे मिलने का मौका मिलता है बल्कि ईरान के जो प्रेसिडेंट हैं मोहम्मद पेज़ेश्कियान, उनसे भी मिलने का मौका मिलता है। उज़्बेकिस्तान के जो हेड ऑफ स्टेट है उनसे भी मिलने का मौका मिलता है। तो अगर आप इसको बहुत ही कम शब्दों में समझना चाहें तो इस BRICS summit में ना कि भारत चाइनीज प्रेसिडेंट से मिलते हैं बल्कि इसके अलावा और भी 35 कंट्रीज के हेड ऑफ स्टेट से मिलते हैं। और साथ में अगर आप बात करें तो ये पिक्चर कभी भी यूएस और वेस्टर्न कंट्रीज को बिल्कुल भी रास नहीं आएगा। जो एक सबसे बड़ा कंसर्न आज के डेट में यूएस को सता रहा वो ये है कि कहीं ऐसा ना हो कि जो BRICS नेशंस है वो अपना एक ऑल्टरनेटिव पेमेंट सिस्टम को इंट्रोड्यूस करे या किसी भी तरीके से आज के डेट में जो यूएस डॉलर्स का डोमिनेंस है उसको कम करें। बहुत बार ऐसा हुआ है कि भारत अपने जो यूपीआई पेमेंट सिस्टम है इसको बढ़ चढ़कर प्रमोट किया है। तो फॉर एग्जाम्पल अगर आप किसी भी तरीके से यूएस मेड प्रोडक्ट्स को यूज नहीं करते हैं या आप उसका डॉलर्स को यूज नहीं करते हैं तो यूएस का जो ग्लोबल हेजेमनी है या इसका जो डोमिनेंस है वो घटेगा। और बहुत बार ऐसा भी होता है कि एक छोटा सा इंसिडेंट किसी भी साम्राज्य को गिराने के लिए काफी होता है। वहीं पे अगर बात करें तो जो वेस्टर्न मीडियाज है वो बढ़ चढ़कर BRICS के बारे में नेगेटिविटी फैलाते हैं। उनका ये साफ कहना होता है कि BRICS को बनाने के पीछे का जो ऑब्जेक्टिव है वो वेस्टर्न कंट्रीज को काउंटर करने के लिए है। मतलब क्या होता है कि अगर आप सेम कहानी को पॉजिटिव वर्ड से अगर आप उसको नॉमिनेट करते हैं तो उस पूरे कहानी का जो मतलब होता है वो अलग हो जाता है। वहीं पे अगर आप सेम कहानी को नेगेटिव शब्दों के साथ उसको अगर आप नॉमिनेट या लिखते हैं या कहते हैं तो उस पूरे कहानी का जो मतलब होता है वो बदल जाता है। तो यहाँ से भी हमें समझ में आता है कि वेस्टर्न कंट्रीज किसी भी तरीके से BRICS हो गया या डेवलपिंग कंट्रीज के द्वारा बनाया गया इंडिपेंडेंट प्लेटफॉर्म्स हो गया, वो उसको बिल्कुल भी पसंद नहीं करेगा या नहीं करता है। I hope that you like the video. अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं माफी चाहूंगा। मैं चाहूंगा कि आप मुझे ईमेल करके बताएं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you. Take care. Goodbye.